surrounding it गंगा जी कि घाट के ऊपर एक बहुत बड़ा पक्षी जा रहा था और । Пक्षी के Munह में सर्प धा मतकाते पक्ष तो सर्प उपर से नीचे गीरें हैं जब नीचे इरें पक्षी के मुख से सांप, तो देखा सांप तो उपर से नीचे आया, लेकिन अंदर से चतुरबुज रूप लेके कोई उपर चला गया, तो देख करके गरुण हैरान हो गए, बोली यह क्या था, उपर से जा रहा था नीचे तो पक्षनी की सरप था, उपर गया तो चतरबुच रूफ विष्णू हो गया जो इंद लगा की महीमा नहीं जानते हैं बहुत बढ़ी महीमा अजंदा कि इस पर्ष प्रश माथ से को विष्णु मूर्ति हो सकते हैं तो पार्वाती जी बोले थे सचमें हैं यह जितने लोग नहर है गंगा किने संद व्ष्णु मू भवा ने गीता में कहा जो जितने प्रतिशत मेरी शरण में आएगा उसके उतनी प्रतिशत उस पर कृपा करता हूं तो पार्वती जी बोली समझ नहीं आया बोले आईए अभी समझ में आएगा हम दोनों चलते ब्रामन ब्रामनी का वेश लेके शिव जी तो गड़ा कोद के बोले मैं नीचे गिर जाता हूं जितने ब्रामन आकर आ रहे हैं इनको पता है कि गंगास्नान करके आए उनके पाप कट गए तभी तो गंगा में आए अब इनसे बोलना कि आप मेरे पती को बाहर निकाल दो तो जब निकालने लेके तो बोलना कि तो तभी निकालना अगर कोई पाप बाकी ना हूँ तो देखो कितने लुगों को सद्दा है तो परवथी खड़ियों के ब्राह्मनी बनकर ब्राह्मन लोग आ रहे थे एकदम लोटा लेकर के और घम डालकर के अरी बूलजे गंगे जे आख़े जे नमामी गंग करते आ रहे ते और आकर कि देखा त पाप का बाकी तो नहीं है। पाप हो भी सकता है। फिर मेरे पती को है न सब वर्दान है। कि अगर कोई एक भी पाप हुआ और छो लिया तो उसके सर के सो टुकड़े हो जाए। तो एक ब्राह्मन गया, दो ब्राह्मन गया, दस ब्राह्मन पूरी मंडली निकल गई। मंदिर में जितने बैटे तो सब ले गए किसी ने नीच हुआ। तो पारवध्य रहा है। बोले सबस्नान करके आएं किसी को नहीं श्रद्धा है फिर एक बहुत आया उससे बूला कि आप चुलेंगे बोले एक भी पाप रहा तो आपके सो टुकड़ हो जाएंगे किसी बात करते हैं जी घंगा जी का सपर्श क्या क्या कोई पाप बाकी रह जाएगा तो उन्हें तुरंद उनको शिवजी को बहार नेखा दिया तो यह श्रद्धा के उपर ऐसी यमना जी के उपर जितनी श्रद्धा आप आजाए देखें ओ स्मेल आ रही है ओ कच्ड़ा है म घइब ओड़ा है जिजी बtez点 घभार म 10 दये और ए रच्वटर के मेर को प्युटत मेंन तो resin के शिवरा की बजयरा है जयरा है वियूत गूरे न Надоे जगार है एग जिए और ग्यूमुटते है एजला हुटते हैं जी ऊयोबार सेमी कर दो चार्च सब्अन जी बभार देखें